देखिए, अगर आप अपने घर के लिए window लगवाने वाले हैं और जानना चाहते हैं कि कौन सी window आपके लिए सबसे ज्यादा बेस्ट रहेगी, क्या वो एल्यूमिनियम की window है या फिर वो uPVC की window है, तो आज के इस वीडियो में हम डिटेल जानेंगे कि कौन सी window आपके लिए सबसे ज्यादा बेस्ट रहेगी। इन दोनों window का हम कंपैरिजन करके देखेंगे और इस वीडियो को देखने के बाद आपके दिमाग में कोई भी डाउट नहीं रहेगा कि आपके घर के लिए सबसे ज्यादा बेस्ट कौन सा ऑप्शन रहेगा। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं, पर उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक जरूर कीजिए। सबसे पहला पॉइंट आ जाता है जो कि है लाइफ। जी हाँ, अगर हम बात करते हैं aluminum window की तो उसकी लाइफ ज्यादा होती है। अप्रोक्सीमेटली पैंतालीस इयर्स तक आपकी aluminum window जो है उसकी लाइफ कंसिडर की जाती है। वहीं पर अगर हम uPVC की बात करते हैं तो uPVC window की लाइफ सिर्फ बीस से लेकर पच्चीस साल तक कंसिडर की जाती है, यानी कि दो गुना लाइफ जो है aluminum window की आती है, क्योंकि ये जो मटेरियल है ये बहुत ही ज्यादा ड्यूरेबल है, इस वजह से इसकी लाइफ अच्छी खासी होती है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की जो कि आ जाता है थर्मल इंसुलेशन। जैसा कि आपको पता होगा aluminum window जो है ये एक गुड कंडक्टर ऑफ हीट है, इस वजह से बिल्डिंग के अंदर ठंडी हो या फिर गर्मी हो वो आसानी से आपके window से अंदर की तरफ आ सकती है। पर यह चीज आपके uPVC window के साथ नहीं होती है। uPVC window जो है वो अच्छा थर्मल इंसुलेशन का काम करती है, इस वजह से आपके यहाँ पर बहुत ज्यादा अगर ठंड आती है प्रोटेक्शन करने का काम आपकी uPVC window करती है। इस वजह से आपने देखा होगा बाहरी देशों में जहां पर खास करके बहुत ज्यादा बर्फ गिरती है वहां पर uPVC window का इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की जो कि है साउंड प्रूफ के रिलेटेड। अब ये पॉइंट जो है ये क्लियरली जाता है uPVC window के तरफ। अगर हम बात करते हैं aluminum window की तो aluminum window जो है इतना अच्छा साउंड प्रूफिंग का काम नहीं कर सकती है, पर जिस इलाके में बहुत ज्यादा शोर शराबा है या फिर गाड़ियों के आवाज, हॉर्न की आवाज, ऐसी चीजें हैं तो वहां पर uPVC window एक अच्छा ऑप्शन साबित हो सकता है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की जो कि है रिसाइकलिंग के रिलेटेड। अब देखिए दोस्तों, aluminum window जो है वो हंड्रेड परसेंट रिसाइकलेबल है, चाहे आप कितने बार रिसाइकल करें कोई भी फर्क नहीं पड़ता। पर ये चीज जो है ये uPVC window के साथ नहीं आती है, आप उसे बार बार जो है वो रिसाइकल नहीं कर पाते हैं। अब बात करते हैं इस वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की जो कि आ जाता है कॉस्ट के रिलेटेड, और उसके बाद का जो पॉइंट है वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसे मिस बिल्कुल भी मत कीजिए। जैसे कि आपको पता होगा जब भी हम कोई चीज लेते हैं तो कॉस्ट इसमें बहुत ज्यादा बड़ा फैक्टर होता है। अगर हम बात करते हैं aluminum window की तो aluminum window की कॉस्ट जो है वो कम होती है। आज की सिचुएशन में आपको साढ़े तीन सौ से लेके सात सौ रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से मिल जाती है। वहीं पर अगर हम बात करते हैं uPVC window की तो uPVC के रेट जो है वो ज्यादा होते हैं, छह सौ रुपए पर स्क्वायर फीट से आगे जो है uPVC window स्टार्ट हो जाती है, यानी कि बेसिक window जो है आपको पांच सौ से लेके छह सौ रुपए स्क्वायर फीट के हिसाब से मिल जाती है। तो जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं कॉस्ट का बहुत बड़ा डिफरेंस आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर आपका घर एक हजार स्क्वायर फीट है और आप वहां पर aluminum window लगाते हैं तो अप्रोक्सीमेट आपको खर्च जो है वो साठ हजार रुपए तक आ सकता है। वहीं पर अगर हम बात करते हैं uPVC window की तो वहां पर आपको एक लाख से लेके एक लाख दस हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। अब ये डिपेंड करेगा कि आप कौन से टाइप की विंडोज लगा रहे हो, पर एक आइडिया आने के लिए मैंने आपको ये चीज बता दी। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि इन दोनों विंडो में एक हजार स्क्वायर फीट के लिए चालीस हजार रुपए तक का डिफरेंस आ रहा है, यानी कि uPVC window जो है वो चालीस हजार रुपए से महंगी आ रही है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की, जो कि पिछली वीडियो में बहुत बार पूछा गया था, वो था कि aluminum window क्लीनिंग करना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। uPVC window जो है उन्हें क्लीनिंग करना बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं होता है। इसका मुख्य कारण यह होता है कि उसके ट्रैक्स उसके ट्रैक कुछ इस प्रकार से होते हैं कि धूल जो है उन ट्रैक के अंदर जाकर जमा नहीं होती है। और वहीं पर अगर हम बात करते हैं aluminum window की, तो aluminum window का ट्रैक जो है, जैसा कि आप अगले वीडियो में देख रहे हैं, कुछ इस प्रकार से होता है, जिसके अंदर आसानी से जाकर धूल जमा हो जाती है और क्लीनिंग करने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। पर यह कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि आप किसी गीले स्पंज की मदद से या फिर ब्लोअर की मदद से या फिर वैक्यूम क्लीनर की मदद से इन विंडो को जो है क्लीन कर सकते हैं। कुछ aluminum window के ट्रैक कुछ इस हिसाब से आते हैं जिनके अंदर धूल जमा नहीं होती है, हालांकि उनके लिए थोड़े से पैसे ज्यादा देने पड़ते हैं। अब बात करते हैं मेंटेनेंस की। मेंटेनेंस एक ऐसा फैक्टर है जो कि aluminum window की तरफ जाता है। aluminum window जो है, एक तो उनका मेंटेनेंस कम होता है और अगर उनमें कोई खराबी हो भी जाती है, ऐसे वक्त में आप लोकल कारीगर के पास से भी उस चीज को क्लियर कर सकते हैं। ये चीज आपके uPVC window के साथ नहीं होती है। uPVC window के लिए आपको एक्सपर्ट आदमी की ही जरूरत पड़ती है, तो इस वजह से मेंटेनेंस का भी फैक्टर जो है वो जाता है aluminum window की तरफ। वहीं पर अगर हम बात करते हैं कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं, जैसे कि अगर हम बात करते हैं कुछ लॉक्स होते हैं, तो वो एडवांस लॉक जो है आपको uPVC window में मिल पाते हैं। और भी बहुत सारी वैरायटीज होती है, जैसे कि ये विंडो जो है वो डिफरेंट ओपनिंग में आप खोल सकते हैं। अगर हम बात करते हैं लुक्स की, तो लुक हर एक के ऊपर डिपेंड करता है कि उन्हें कौन से टाइप के लुक पसंद आते हैं। aluminum window में आपको बहुत सारे कलर्स के ऑप्शन मिल जाते हैं, वैसा आपके uPVC window के साथ नहीं होता है। uPVC window में जो कलर ऑप्शन होते हैं वो आपको लिमिटेड मिलते हैं। और अगर हम बात करते हैं uPVC window के जो सेक्शंस होते हैं वो बहुत ही ज्यादा बड़े होते हैं, जिस वजह से आपकी विंडो जो है वो दिखने में एकदम बल्कियर दिखाई देती है। और जैसे कि आपने aluminum window को देखा होगा तो उसके जो सेक्शंस होते हैं वो बहुत ही ज्यादा स्लिम होते हैं, तो इस वजह से दिखने में aluminum window अच्छी दिखाई देती है। अब बात करते हैं आपको कहां पर uPVC window लगानी चाहिए और कहां पर आपको aluminum window लगानी चाहिए। मेरा सजेशन तो आपको ये रहेगा कि aluminum window आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि इसका कॉस्ट कम है, इसकी स्क्रैप वैल्यू अच्छी है, रिसाइकलिंग में प्रॉब्लम नहीं है और तो और मेंटेनेंस की भी कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं होती है और अच्छी खासी लाइफ भी आपको मिल जाती है। और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर आ जाता है दोस्तों कॉस्ट का, क्योंकि कॉस्ट इसकी बहुत ही कम हो जाती है अगर हम कंपैरिजन करेंगे uPVC window से। और अगर हम बात करते हैं uPVC window आपको सिर्फ और सिर्फ तभी लगाने चाहिए अगर आपका कोस्टल एरिया है या फिर आपके यहाँ पर बहुत ही ज्यादा नॉइज है या तो फिर आपके यहाँ पर बहुत ज्यादा ठंड गिरती है, ऐसी जगह पर आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन आ जाता है uPVC window का। हालांकि इसका कॉस्ट थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो आप अपने घर के लिए कौन सी विंडो लगाना पसंद करेंगे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। और अगर आपने इन दोनों में से कोई विंडो अपने घर के लिए लगवा ली है तो आपका क्या एक्सपीरियंस है कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कैसे चलेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत ज्यादा ही अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।